तो दोस्तों डेट है आज 22 सितंबर, टाइम हो रहा है चार इकतालीस मिनट, मार्केट जो है क्लोज हो चुका है। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हमारी फाइनल पोजीशन, साथ के साथ में Telegram Channel पर मैंने क्या अपडेट डाला था और उसको हम यहाँ पर क्रॉस एग्जामिन करेंगे और साथ ही साथ में डिस्कस करेंगे कल के दिन हम लोगों ने किस हिसाब से मार्केट में ट्रेड कर सकते हैं, तो वो एनालिसिस करेंगे हम लोग चार्ट का आने वाले ट्रेडिंग सेशन के लिए। ओके, तो सबसे पहले देखिए हम लोग आते हैं यहाँ पर हमारे Telegram Channel पर। तो देखिए Telegram Channel पर मैंने मॉर्निंग में यहाँ पर आप लोगों को देखिए नाइन ट्वेंटी फोर के आसपास क्लियरली यहाँ पर एक डाला था कि फिन निफ्टी जो है ट्वेंटी फोर थाउजेंड के आसपास से रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और देन यहाँ पर हमें बाइंग साइड के लिए देखना है तो इस जोन के ब्रेकआउट का वेट करना होगा। ओके, जो कि राउंड ऑफ नंबर है ट्वेंटी फोर थाउजेंड। सेम मैंने BankNifty में भी कहा था बावन हजार का राउंड ऑफ नंबर है और इसके बाद में नेक्स्ट अपडेट डाली थी बावन हजार पचहत्तर के ऊपर अगर बाइंग करना है ना तो fifty two thousand seventy five के ऊपर हमें बाइंग साइड के लिए देखना है सेपर साइड के हिसाब से। और उसके बाद मैंने देखिए यहाँ पर आप लोगों की ट्रेड भी सजेस्ट किया था नाइन ट्वेंटी एट पर, सेम टाइम के आसपास मैंने भी ट्रेड लिया था। देन इसके बाद में देखिए इस वाला जो सजेशन था इसमें वन वन सिक्सटी फाइव के आसपास तक मैंने अपडेट किया था, वन नाइनटी एट का हाईएस्ट यहाँ पर आ, लगाया था इस वाले स्ट्राइक प्राइस ने और यहाँ पर देखिए मैंने प्रॉफिट लॉक करने के लिए बोला था। देन इसके बाद में देखिए मार्केट में जो भी अपडेट हो रही थी उस हिसाब से मैं यहाँ पर टाइम टू टाइम अपडेट कर रहा था। देन मैंने दो बज के इकतीस मिनट पर भी देखिए आप लोगों को अपडेट डाला था कि फिर निफ्टी में तेईस आठ सौ वाला सपोर्ट जोन जो है ना अगर ब्रेक होता है तो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड वाला जोन हमें देखने को मिल सकता है। तो देखिए यहाँ पर अगर मैं फिन निफ्टी का चार्ट दिखाता हूँ तो देखिए ये वाले जोन को ब्रेकडाउन की मैं बात कर रहा था और यहाँ पर देखिए इसने लो लगाया ऑलमोस्ट यहाँ से 660 के आसपास का, यानी कि 660 तक आया, यानी कि ऑलमोस्ट 140 130 प्लस पॉइंट के आसपास यहाँ पर हमें देखने को मिला मेरी अपडेट के बाद में। ओके, तो Telegram Channel पर मैं लाइव मार्केट के अपडेट डालते रहता हूँ, आप लोग यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, साथ के साथ में आप लोग को यहाँ पर क्यूआर कोड यहाँ पर इसके फ्लैश हो होगा, सिंपल इसको स्कैन करके Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट है लाइव मार्केट की अपडेट के लिए। ओके, अब बात करते हैं यहाँ पर कल के दिन एनालिसिस के लिए। देखिए पहले सुबह मॉर्निंग वाला एनालिसिस कर लेते हो। देखिए मैंने मॉर्निंग में मैंने आप लोगों को जो दिया था ना इस लेवल का मैंने आप लोगों को स्नैप डाला था, इसके ब्रेकआउट के बाद लेटेस्ट हुआ मार्केट कंटिन्यू अपसाइड में गया। देन इसके बाद में मार्केट यहाँ से रिजेक्शन फेस करते हुए नीचे आया। अब रिजेक्शन यहाँ क्यों फेस किया था वो चीज हम यहाँ पर एनालिसिस वाले वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। आते बड़े टाइम फ्रेम पर, तो देखिए पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम पर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो देखिए फिन निफ्टी क्या एक चैनल पैटर्न के अंदर यहाँ पर ट्रेड कर रहा है, ये ये बॉटम वाला, ये अपर वाला। ओके, तो मार्केट ने क्या किया, जैसे इस जोन के आसपास आ रहा है स्ट्रेट लाइन के आसपास मार्केट जो है रिजेक्शन फेस कर रहा है। आज भी क्या हुआ, एग्जैक्ट इसी ट्रेंड लाइन के आसपास आया, रिजेक्शन फेस करते हुए मार्केट डाउन साइड में आया। अभी इसने बॉटम वाली जो ट्रेंड लाइन है ऑलमोस्ट इससे पहले पहले क्लोजिंग दी है। ओके, तो कल के दिन हमारा क्या प्लान रहेगा, कल के दिन सिंपल सा प्लान है, अगर मार्केट फ्लैट खुलता है, लिटिल बिट गैप अप खुलता है, तो हमें इस जोन के अंदर अंदर कोई भी ट्रेड प्लान नहीं करना है इनिशियल में। अगर मार्केट स्ट्रेच होता है, नीचे आता है, स्ट्रेट लाइन के आसपास काइंड ऑफ डबल बॉटम बनाता है या head and shoulder inverted head and shoulder pattern बनाता है, या यहाँ पर छोटी टाइम फ्रेम पर ब्रेकआउट देता है तो हम यहाँ पर क्विक स्कैल्पिंग के हिसाब से बाइंग साइड के लिए छोटी ट्रेड प्लान कर सकते हैं। हो सकता है यहाँ से सपोर्ट लेकर के मार्केट अपसाइड में आ जाए अगेन 23,800 एंड 950 वाले जोन को टेस्ट करने के लिए। तो ये सिंपल सा बाइंग रहने वाला। सेलिंग के लिए कैसे प्लान करना है? सेलिंग के लिए सिंपल सा मार्केट फ्लैट खुलता है, गैप डाउन खुलता है, गैप अप भी खुलता है तो आने देंगे नीचे। इस वाले ट्रेंड लाइन के ब्रेकडाउन का वेट करेंगे, जैसे इसको ब्रेकडाउन करेगा रिटेस्ट करने आएगा, देन यहाँ पर हम सेटअप देखेंगे, हेड एंड शोल्डर या कुछ भी आपको जो भी सेलिंग का सेटअप बनता है वो देखने के बाद में हम रिटेस्ट के बाद यहाँ पर सेलिंग के लिए ट्रेड प्लान करेंगे। सिंपल हम ना टारगेट जोन प्लान कर देंगे, ये वाला जोन, यानी कि हम लोग 600 के आसपास ट्रेड प्लान करेंगे और इसमें हम लोगों का जो टारगेट अल्टीमेट रहने वाला ना 300 वाला जोन रहने वाला, तो आराम से अच्छे खासे पॉइंट हम यहाँ पर कैप्चर कर सकते हैं इस फिन निफ्टी में कल के दिन। ओके, कल एक्सपायरी BankNifty की, तो BankNifty को भी एनालिसिस कर लेते हैं। देखिए BankNifty भी यहाँ पर निफ्टी फिन निफ्टी के जैसे एक चैनल पैटर्न में यहाँ पर जो है ट्रेड कर रहा है। ओके, मार्केट ने सपोर्ट लिया, ऊपर गया, बॉटम टॉप से रेजिस्टेंस फेस किया, नीचे आया, अगेन इस जोन के आसपास आया, रेजिस्टेंस डाउन आया, अगेन ऊपर गया, यहाँ से रेजिस्टेंस फेस करते हुए डाउन साइड में आया। ओके, आज के दिन यहाँ पर इसने क्या किया, एग्जैक्ट बॉटम वाली ट्रेंड लाइन है ना, यहाँ पर दिया हुआ इसने क्लोजिंग। ओके, तो अब यहाँ पर हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है ये वाला जोन। ओके, जहां पर मार्केट ने क्लोजिंग दी हुई है, तो हम लोगों को यहाँ पर कैसे प्लान करना है, सिंपल सा प्लान हमें रखना है। देखिए अगर सबसे पहले हम बाइंग साइड का सिनेरियो देख लेते हैं, मार्केट फ्लैट खुलता है, थोड़ा गैप अप खुलता है, तो एटलीस्ट इस जोन के आसपास आने देंगे। डबल बॉटम या inverted head and shoulder pattern या कोई भी बाइंग का सेटअप बनता है, कप एंड हैंडल पैटर्न, तो हम यहाँ से बाइंग साइड के लिए प्लान करेंगे। हो सकता है यहाँ से सपोर्ट लेकर के मार्केट ऊपर आ जाए, एटलीस्ट यहाँ से 51,600 एंड 700 800 वाले जोन को टेस्ट करने के लिए आ सकता है। तो सिंपल सा मेरा ये प्लान रहेगा छोटे टारगेट के हिसाब से। अब मैं बात करता हूँ सेलिंग की, तो सेलिंग के हमारे पास दो यहाँ पर अपॉर्चुनिटी है, या तो मार्केट फ्लैट खुलता है या छोटा मोटा गैप डाउन खुलता है, तो वेट करेंगे रिट्रेसमेंट का। कहाँ पर मार्केट अगर फ्लैट भी खुलता है तो नीचे आने देंगे, रिट्रेसमेंट का वेट करेंगे, या गैप डाउन खुलता है तो भी रिट्रेसमेंट का वेट करेंगे। कितना रिट्रेसमेंट का वेट करेंगे, रिट्रेसमेंट का वेट करेंगे एटलीस्ट हम इस वाले ट्रेंड लाइन के आसपास। ओके, तो यहाँ कहीं अगर हमें सेलिंग साइड का यहाँ पर सेटअप बनता है, head and shoulder pattern, double top pattern या ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन, तो हम सेलिंग साइड के लिए ट्रेड प्लान करेंगे और सिंपल हम लोग ये टारगेट प्लान कर देंगे। ओके, तो ये हमारा यहाँ पर रहने वाला है NiftyBank में एक छोटा, यानी कि 260 250 के आसपास हम सेल करेंगे और 51,950 एंड 51,000 के बीच का हम यहाँ पर टारगेट प्लान करेंगे, तो आराम से हम लोग यहाँ से 200 से सवा दो सौ पॉइंट कैप्चर कर पाएंगे। बट लेकिन अब मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप यहाँ सेल न करके आप सेल करेंगे कहाँ पर, बॉटम पर, जो मैंने यहाँ पर ये सपोर्ट जोन बॉटम पर कहाँ पर, यहाँ पर जहां मैंने ये वाला जोन डिसाइड करके रखा है। ओके, अगर हम इस वाले लेवल को हम ट्रेड करना अवॉइड करते हैं तो इस वाले जोन के ब्रेकडाउन का वेट करेंगे, रिटेस्ट होने देंगे, देन उसके बाद हम यहाँ पर अपनी सेलिंग साइड की ट्रेड को एग्जीक्यूट करा सकते हैं। अब इसका फायदा क्या है, देखिए मैं थोड़ा जूम आउट करके दिखाता हूँ। तो देखिए फायदा ये है, ये वाला जोन जो है ना मल्टीपल टाइम पे टेस्ट हो चुका। अब अगर ये ब्रेकडाउन मिलेगा, रिटेस्ट होगा, देन इसके बाद में इसका फाइनल जो सपोर्ट है ना ये बैठता है यहाँ पर fifty thousand 400 वाला जोन, तो आराम से हम यहाँ से 500 600 पॉइंट की एक रैली यहाँ पर कैप्चर कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्योंकि स्कैल्पिंग के हिसाब से कर सकते हैं, लेकिन सेफर साइड में हमारे लिए जो ट्रेड प्लान होगी ना सेलिंग की, वो होगी इस जोन के नीचे नीचे। तो यहाँ पर हमें थोड़ा सेफ्टी रहेगी, यहाँ पर कॉन्फिडेंस भी हाई रहेगा सेलर्स का, तो उस हिसाब से हम यहाँ बड़ा टारगेट ग्रैब कर सकते हैं। तो सिंपल है। अब बात करते हैं हमारी फाइनल पोजीशन की। तो आज के दिन मैंने बुक किया है यहाँ पर forty nine hundred and twenty rupees का प्रॉफिट इंट्राडे ट्रेड करके। ओके, तो मैंने यहाँ पर 943 के आसपास अपना जो ट्रेडिंग सेशन है वो सारा कंप्लीट कर दिया था। आप लोगों को ऑर्डर पर देखिए मुझे मैसेज भी आए थे, सर आप अपना ऑर्डर बुक भी दिखाया करिए। तो देखिए मैं ऑर्डर बुक दिखाता हूँ, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है कि ऑर्डर उससे ज्यादा आप लोग लॉजिक समझिए। मैंने 931 के आसपास ट्रेड करना शुरू किया था, 943 के आसपास यहाँ पर मैंने जो है अपना ट्रेडिंग सेशन कंप्लीट कर लिया और आज के दिन मैंने बुक किया है forty nine hundred twenty rupees का प्रॉफिट। ओके, आज की वीडियो में इतना ही। Thank you दोस्तों।